यह जो कार्यकाल था विश्व राजनीति का 1945 से लेकर 1990 वाला, इसमें जाहिर सी बात है एक खेमा था पश्चिमी देशों का, पूंजीवादी विचारधारा के पोषक देशों का, जिसका अगुआ यूएसए था। दूसरा खेमा था समाजवादी देशों के, जिसका अगुआ यूएसएसआर था, यानी अर्स्टवाइल यूएसएसआर, पूर्व सोवियत संघ, है ना। आपको बता दूं, कई दफा स्टूडेंट्स यूएसएसआर यूएसएसआर खूब बोलते हैं, लेकिन उन्हें कंफ्यूजन होता है कि आखिर इसका पूरा नाम क्या है। तो थोड़ा सा एक लाइटर मोमेंट के तहत मैं ये बता दे रहा हूं कि यूएसएसआर क्या लिखेंगे आप, the union of, ताकि छोटी छोटी चीजें भी हमें मालूम होनी चाहिए। कई दफा हम बहुत आगे तक पहुंच जाते हैं और कुछ बुनियादी चीजें हमें मालूम नहीं होती, तो ऐसी भी गलती नहीं करनी है। The Union of Soviet Socialist Republic, okay, this is the full form of USSR, the Union of Soviet Socialist Republic. इसको कई सोर्सेस ऑफ रेफरेंस में थोड़ा बदलाव के साथ भी लिखा जाता है, आप वो भी ध्यान रखेंगे, अगर कहीं लिखा हो तो वो भी गलत नहीं है। United Soviet Socialist Republic, okay, United Soviet Socialist Republic. अब देखिए, यह जो यूएसएसआर था यह मूलतः 1+14 देशों का महासंघ था, महासंघ, जिसमें 1 मैंने क्यों लिखा, मैं सीधे 15 भी लिख सकता था, 1 इसलिए लिखा हूं क्योंकि इनमें जो डोमिनेंट प्लेयर था, सबसे प्रभावशाली देश था, वो बेसिकली रूस था, है ना, रशिया, रूस। तो उसके लिए मैंने 1 लिखा और शेष और 14 इसके सहयोगी थे, इसके अलाई थे, उसी रीजन वाले, ईस्ट यूरोपियन रीजन वाले और एशियाई क्षेत्र वाले। एक नजर यहां भी देख लेते हैं, फिर मैं इस टॉपिक पे आऊंगा कैसे ये पॉलिटिक्स चली, बट संभव हो सकेगा तो यूएसएसआर में जो देश थे आप उन देशों के बारे में भी एक नजर रखेंगे। देखिए यूएसएसआर कितने देश हुआ करते थे बताना, 15 देश, रूस सहित 15 देश। ये जो 15 देश थे इनमें हम लोग कुछ देशों को बाल्टिक देश कहते थे, वर्ल्ड हिस्ट्री में आप लोग पढ़ेंगे बाल्टिक स्टेट्स, बाल्कन स्टेट्स वगैरह वगैरह, तो बाल्टिक देश। दूसरा काकेशस क्षेत्र के देश। ये बेसिकली इसमें से अधिकांश देश कैस्पियन सागर के आसपास वाले हुआ करते थे, काकेशस क्षेत्र के देश, यानी countries of Caucasus region, Caspian region. तीसरा था सेंट्रल एशियन स्टेट्स, है ना, मध्य एशियाई देश, मध्य एशियाई देश, ठीक है जी, मध्य एशियाई देश। और जो चौथा था वो बेसिकली था the states of Slav region, you know, Slav region, यानी स्लाव क्षेत्र के देश, स्लाव क्षेत्र के देश, ध्यान रखेंगे। अब देखिए बाल्टिक रीजन में, ये बाल्टिक सी के आसपास के देश थे, तो बाल्टिक देशों की कैटेगरी में आपको बताऊं कुल 3 देश आते थे, है ना, 3 देश, लातविया, लिथुआनिया, है ना, और एस्टोनिया। याद कर लेना इसको, ये आगे काम आएगा। जब विश्व राजनीति में रूस की भूमिका हम लोग पढ़ेंगे तो इनकी जरूरत पड़ेगी, है ना। लातविया, लिथुआनिया और एस्टोनिया, ये कौन थे? Baltic state. अब देखो काकेशस क्षेत्र में, कैस्पियन सागर के आसपास वाले इलाके में, मैं इसको इधर लिखता हूं इनके देशों का नाम ताकि आपको साफ साफ दिख सके। जॉर्जिया, आर्मेनिया, ठीक है जी, अजरबैजान और माल्डोवा। ओके, माल्डोवा, यानी कुल कितने स्टेट्स हो गए यहां पर? 4 हो गए काकेशस क्षेत्र में, 4 देश। देखो 15 में से हम लोगों ने 7 को तो रेखांकित कर लिया, है ना। बाल्टिक जोन में 3, लातविया, लिथुआनिया और एस्टोनिया। काकेशस क्षेत्र में 4, जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान और माल्डोवा। अब आ जाइए सेंट्रल एशियन रीजन में।
अगर इसकी जॉब आपकी फुलफिल हो गई हो तो मैं आगे मूव करूंगा। मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि थोड़े फैक्चुअल डिटेल्स है यहां, तो थोड़ा समय लेकर आप इसे या तो नोट डाउन कर लें या फिर इसकी स्क्रीनशॉट ले लें, है ना। फिर मैं बात करता हूं कि सेंट्रल एशियन स्टेट्स में कौन कौन से देश आते थे, है ना, और फिर स्लाव रीजन में कौन कौन से आते थे। तो देखिए, मध्य एशियाई देश, सेंट्रल एशियन स्टेट्स, है ना। अक्सर आप सुनते होंगे पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यानी लास्ट में इन देशों के साथ क्या लगा होता है? स्थान। देखो जी, स्थान हो गया, मिटा दो जरा इसको, स्थान है ना, जैसे पाकिस्तान, अफगानिस्तान एक सफिक्स के रूप में देख रहे, प्रत्यय के रूप में जैसे दिख रहा हो। यह बेसिकली एक आप कह सकते हैं कि अरबी शब्द है ये, है ना, और अरबी भाषा का एक तरह से यह प्रत्यय कह लीजिए। अब पता नहीं अरबी में प्रत्यय को क्या बोलते हैं, लेकिन हिंदी वाले प्रत्यय के आधार पर आप समझ सकते हैं कि जो शब्दांश किसी धातु या शब्द के अंत में लगकर उसका अर्थ बदल दे उसे क्या बोलेंगे? प्रत्यय बोलेंगे। चलो, अब जैसे मान लीजिए यहीं पर पाकिस्तान, तो देख रहे हैं स्थान, पाक या पाकी रहे तो पाक से मतलब पवित्र, उत्तम, है ना। स्थान, स्थान का मतलब होता है लैंड, भूमि। तो देख रहे हो पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान का कोई मतलब आपसे पूछे तो क्या बोलेंगे? पाक लोगों की भूमि, पवित्र लोगों की भूमि। वो अलग बात है, उस भूमि की ऐसी तैसी कर रखी है सबने, वहां के लोगों ने ही। एनीवे, उससे हमें मतलब नहीं। मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि स्थान का मतलब क्या होता है। स्थान का मतलब होता है भूमि, जमीन, देश, ठीक है। यहां जितने सेंट्रल एशियाई देश आपको मिलेंगे जो यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करते थे, सोवियत संघ का हिस्सा हुआ करते थे, सबके नाम के साथ सफिक्स के रूप में यानी प्रत्यय के रूप में स्थान लगा होगा। तो समझ जाएंगे कि ये कुछ खास लोगों की रहने की जगह थी और उसी के नाम पर इस जगह का नाम रखा गया। जैसे देखिए, इसमें एक था कजाकिस्तान, देख रहे हो कजाकिस्तान। तो कजाकिस्तान बेसिकली स्थान मतलब देश, भूमि, उन लोगों की भूमि थी, उन लोगों का देश था जिन्हें कजाक कहा जाता था। कजाक बेसिकली ट्राइबल कम्युनिटी है, है ना, जनजातीय लोग हैं। यानी कजाक जनजाति के लोग जहां रहते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? कजाकिस्तान। यहां कजाक जनजाति के लोग रहते हैं, कजाक, है ना, ये ट्राइब्स हैं कजाक। तो कजाकों की भूमि, कजाकों का देश क्या कहलाया? कजाकिस्तान। देखो उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान ये बेसिकली उज्बेकों के रहने की जगह थी, उज्बेक ट्राइब, उज्बेक, उज्बेकिस्तान। फिर तुर्कों के देश को क्या बोला गया? तुर्कमेनिस्तान। देख रहे हैं, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान। फिर जहां किर्ग जनजाति रहती थी उसे क्या बोला गया? किर्गिस्तान। कितने हो गए? कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान और एक और था पांचवा, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Kazakh, Uzbek, तुर्क, किर्ग। एक और है, अभी मेरे दिमाग से उतर रहा है, अभी थोड़ी देर में स्ट्राइक करेगा तो मैं इसको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। कुल 5 हुआ करते थे यहां पर, 5 देश सेंट्रल एशियाई। खैर अभी इसी लेक्चर के दौरान जैसे मेरे दिमाग में ये बात स्ट्राइक करेगी, अगला नाम उसको मैं आपके सामने रख दूंगा, आप उसे अपडेट कर लेंगे। 5 देश थे अस्तान कंट्रीज, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान और देखो पांचवा मुझे याद नहीं आ रहा है, I am sorry, अभी करेंगे अपडेट इसको। एनीवे चलो, ये 5 अस्तान कंट्रीज थे, 5 अस्तान देश सेंट्रल एशियाई देश थे। इसके अलावे जो अगला था आपका स्लाव क्षेत्र, स्लाव क्षेत्र में कुल 3 देश आते थे, है ना। कौन कौन? रूस, बेलारूस और यूक्रेन। ये बेसिकली एशियाई बाहुल क्षेत्र थे। और इसके पहले जो आप अस्तान देशों के बारे में देखें, सेंट्रल एशियाई, वहां बेसिकली वो मुस्लिम बाहुल लोग हैं, मुस्लिम बहुल आबादी वहां पाई जाती है। एनीवे, तभी आप देख रहे होंगे कि अरबी शब्द का इस्तेमाल भी किया हुआ है एक तरह से उन देशों के नाम के साथ। तो देखिए, बाल्टिक स्टेट्स की संख्या कितनी? 4। कैस्पियन स्टेट्स या काकेसस स्टेट्स की संख्या, ओह बोलो, बाल्टिक स्टेट्स की संख्या 3, नॉट 4, 3। काकेसस स्टेट्स की संख्या 4, सेंट्रल एशियाई देशों की संख्या 5 और आपका स्लाव क्षेत्र में 3 देश। तो 4 3 7, 7 और 8 15, यानी कुल 15 देशों का यह क्या था? समूह था। कौन समूह था? आपका यूएसएसआर, अर्स्टवाइल यूएसएसआर। ओके, चलो जी, 1945 से 90 का वर्ल्ड ऑर्डर, यूएसए के नेतृत्व में एक खेमा, यूएसएसआर के नेतृत्व में दूसरा खेमा। दोनों ने, एक ने कैपिटलिज्म को हवा देनी शुरू की, दूसरे ने सोशलिज्म को। ठीक है जी। यूएसए कैपिटलिज्म को बढ़ावा देने के लिए लाइक माइंडेड देशों की लॉबिंग करने लगा और इस तरह से जो देश इस खेमे में आए उनको बोला गया फर्स्ट वर्ल्ड, यानी प्रथम विश्व के देश। ओके, और जो यूएसएसआर के खेमे में आए उन्हें बोला गया सेकेंड वर्ल्ड कंट्रीज, है ना, यानी द्वितीय विश्व के देश, विश्व के दूसरे खेमे के देश। ठीक है, चलिए, फर्स्ट वर्ल्ड, सेकेंड वर्ल्ड। अब चूंकि कैपिटलिज्म वर्सेस सोशलिज्म था तो वैचारिक संघर्ष, और ध्यान रखेंगे मैंने बोला है ना कि भारत को केंद्र बिंदु में रखेंगे तो हम लोग भारत पर भी शिफ्ट करेंगे, लेकिन अभी की परिस्थितियों को देख लीजिए। ये जो वैचारिक संघर्ष था ये धीरे धीरे इतनी तनावपूर्ण परिस्थितियों में तब्दील होने लगा कि दोनों के दोनों खेमे अपने अपने स्तर पे घातक हथियार इकट्ठा करने शुरू किए।
पहले पक्ष के द्वारा अधिक से अधिक मात्रा में WMDs इकट्ठा किए जाने लगे। WMD समझ रहे हैं, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, घातक हथियार, जिसमें आपके रासायनिक हथियार आएंगे, जैविक हथियार आएंगे, परमाणु हथियार आएंगे, ये लोग इकट्ठा करना शुरू कर दिए घातक हथियार। इधर आपका दूसरा वर्ल्ड भी, सेकेंड वर्ल्ड भी यूएसएसआर के नेतृत्व वाला, ये भी WMDs इकट्ठा करने लगा। ओके, और देखो मेरे दिमाग में वो स्ट्राइक कर गया जो मैंने अस्तान कंट्रीज आपको बता रहा था। थोड़ा सा यहां रोकूंगा, चलो पिछले पन्ने पे मूव करते हैं, फिर मैं यहां आऊंगा, नहीं तो फिर मेरे दिमाग से स्लिप कर जाएगा। ये जो बता रहा था ना पांच देश, इसमें आपने देखा होगा मैंने तजाकिस्तान का नाम नहीं लिखा था। कजाक, तजाक, उज्बेक, किर्ग और तुर्क, इन पांचों ट्राइब्स के नाम पे वो देशों का नाम रखा गया है। तजाकिस्तान, ठीक है जी। देखो यही मेरे दिमाग से स्लिप कर रहा था, मैं काफी देर सोचा, अभी स्ट्राइक कर गया। तो कौन कौन से होंगे एक बार फिर से लिख दे रहा हूं, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और किर्गिस्तान। अब इसको अपडेट कर लीजिएगा, मैं पिछली बार इधर चार ही देशों का लिखा था, देखो है ना, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, यहां पर उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और किर्गिस्तान। यहां पर एक और क्या जोड़ लेंगे, ताजाकिस्तान। यहां तुजुक ट्राइब्स रहती थी, तो सेंट्रल एशिया के ये पांच थे। चलिए कोई नहीं, अब वर्तमान चर्चा पे आते हैं जो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे। वो चूंकि मैंने आपसे बोला था कि जैसे मुझे याद आएगा मैं उसका नाम मेंशन करूंगा, तो याद आया, सोचा तुरंत मेंशन कर दूं, पता चला फिर दिमाग से निकल जाता। चलो, यह वैचारिक संघर्ष धीरे धीरे ऐसा लगा कि अब सैन्य संघर्ष में भी तब्दील हो जाएगा। और सैन्य संघर्ष में क्यों तब्दील होगा? क्योंकि दोनों के दोनों पक्ष अपने आप को सैन्य रूप से अधिक से अधिक मजबूती देना शुरू कर दिए थे, खुद को बहुत बहुत ज्यादा सैन्य रूप से मजबूत बनाना शुरू कर दिए थे। और मजबूत बनाने की दिशा में दोनों ही खेमों द्वारा घातक हथियारों का जखीरा इकट्ठा किया जाने लगा, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। और इसमें क्या हुआ, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन को इकट्ठा करते समय इन्होंने रासायनिक हथियार जमा करना शुरू किया, जैविक हथियार जमा करना शुरू किया, परमाणु हथियार जमा करना शुरू किया। अब समझ रहे हैं, केवल हथियार ही इकट्ठा नहीं कर रहे थे, बल्कि इनके द्वारा सैन्य संधियां भी की जानी शुरू हो गई। अब जैसे प्रथम विश्व, पहला खेमा जो है वो नाटो के रूप में वर्ष 1949 में एक सैन्य संधि किया, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। आप कह सकते हैं कि यह सैन्य गुट था एक पश्चिमी देशों का, फर्स्ट वर्ल्ड का, पूंजीवादी समर्थक देशों का नाटो। 1949 में नाटो अस्तित्व में आई। कई दफा प्री वगैरह में इंस्टीट्यूशंस वगैरह की स्थापना वगैरह का वर्ष पूछ देता है। आप बस नाटो ध्यान रखिए, 1949-50 ध्यान में नहीं भी रहा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता written exam point of view से। अब इनको काउंटर करने के लिए इस खेमे ने भी, यानी द्वितीय विश्व ने भी, जिसका अगुआ पूर्व सोवियत संघ हुआ करता था, इसने भी वर्ष 1955 में वार्सा पैक्ट किया। वार्सा पैक्ट है ना, यह भी एक तरह से नाटो की ही तर्ज पे एक सैन्य गुट बना। और कहीं ना कहीं वर्चस्व की यही लड़ाई, आपको बताऊं, अब गुटीय संघर्ष का स्वरूप ले ली। और गुटीय संघर्ष में ऐसा भान होने लगा, ऐसा महसूस होने लगा कि किसी भी समय विश्व परमाणु युद्ध की तरफ उन्मुख हो सकता है, परमाणु युद्ध की तरफ। और परमाणु युद्ध की भयावहता क्या होती है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान विश्व बिरादरी इससे पूरी तरह परिचित थी। अमेरिका द्वारा जो हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम फेंका गया था, वर्तमान पीढ़ियां आज भी उसका शिकार होती है। सोच लीजिए उस समय क्या स्थिति रही होगी। आज भी हिरोशिमा और नागासाकी जैसे क्षेत्रों में तमाम तरह के डिसेबलनेस होती है, फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चे पैदा होते हैं, तमाम तरह की बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। इतना ज्यादा डिजास्टरस इंपैक्ट होता है इन न्यूक्लियर वेपन्स का, न्यूक्लियर बॉम्ब्स का। जाहिर सी बात है उन दिनों तो बिल्कुल ताजी ताजी चीजें थी लोगों के सामने, लोगों के मन मस्तिष्क में सब कुछ याद था कि कितना भयावह होता है परमाणु युद्ध। और ये दोनों खेमा हर वक्त कहीं ना कहीं विश्व समुदाय को यह इशारा दे रहा था, इंडिकेशन दे रहा था कि कभी भी हम विश्व को परमाणु युद्ध में झोंक देंगे। और जाहिर सी बात है ये युद्ध होता तो मानवता के लिए विनाशक साबित हो सकता था, क्योंकि दोनों ही गुटों ने, फर्स्ट वर्ल्ड ने और सेकेंड वर्ल्ड ने, आपस में इतना ज्यादा अविश्वास पैदा हो गया इनमें, एक दूसरे को इतनी ज्यादा आशंका की निगाह से ये देखने लगे कि खुद को मजबूत करने की दिशा में इन्होंने ऐसा प्रतीत हुआ कि जैसे पूरे विश्व को, पूरी धरती बारूद की गोले पर टिकी हो। इतना ज्यादा इन्होंने हथियारों का एक तरह से जमावड़ा इकट्ठा कर लिया, जखेरा इकट्ठा कर लिया।
तो भाई अगर परमाणु युद्ध की स्थिति आ जाए तो अगला चरण क्या होगा कि इस स्थिति को कम किया जाए। अगला चरण होगा विश्व शांति। अब यहीं से अवधारणा आई क्या, विश्व शांति की। कैसे हम विश्व शांति को प्राप्त करें। खैर, विश्व शांति पर विचार किया जाना बाकी था, क्योंकि 90 तक तो यही अवस्था बनी रही, कब परमाणु युद्ध हो जाएगा, कब कौन किसको उड़ा डालेगा। अब सवाल यह उठता है कि जो 45 से 90 तक का पहला कालखंड था, पहला चरण था, विश्व राजनीति का प्रथम चरण 1945 से 90 वाला, जाहिर सी बात है विश्व द्विध्रुवीय हो चुका था। विश्व की एक धुरी अमेरिका था जो पश्चिम का नेतृत्व करता था, विकसित देशों का नेतृत्व करता था, पूंजीवादी आर्थिक अवधारणा का हिमाकती था। दूसरा यूएसएसआर। तो देखिए जो विश्व के अन्य देश हैं, मान लीजिए यूएसए को छोड़ दिया जाए और चलिए 15 देशों का समूह जिसमें आपका रशिया इसमें मेन डोमिनेंट प्लेयर था जो स्लाव रीजन से आता था। एनीवे, आपको नहीं लगता कि पूरा विश्व इन्हीं दो खेमों में बटा था? यानी विश्व के सामने दो ही महाशक्तियों के रूप में विकल्प हुआ करते थे, एक महाशक्ति अमेरिका हुआ करती थी और दूसरी महाशक्ति पूर्व सोवियत संघ। अब जरा सोचिए, विश्व राजनीति में किसी भी देश को अपने अस्तित्व को मेंटेन रखना हो तो उसके पास क्या विकल्प था? चूंकि विचारधारा के लिहाज से जो डेवलप्ड स्टेट्स थे, विकसित देश थे, निसंदेह उनका जो झुकाव होता प्रथम विश्व की तरफ होता, यूएसए की तरफ होता। और जो अल्प विकसित या अपेक्षाकृत कम विकसित या फिर विकासशील देश है, हमारे जैसे, भारत जैसे, उनका झुकाव किधर होता? आपको नहीं लगता कि नेचुरली उनका झुकाव यूएसएसआर की तरफ होता? अब चलिए विश्व राजनीति की इस अवस्था में भारत को हम केंद्र बिंदु में रखते हैं, इंडिया को, है ना, विश्व राजनीति के पहले चरण में। और इसे समझ लीजिए, इसी के साथ हम लोग 1945 से 90 तक यानी प्रथम चरण की विश्व राजनीति को एक तरह से समाप्त कर देंगे। देखिए, आपको मालूम है कि इंडिया जब आजाद हुआ 47 में, तब तक तो शीत युद्ध प्रारंभ हो चुका था। द्वितीय विश्व युद्ध जैसे खत्म हुआ उसके बाद वाला काल शीत युद्ध का रहा। धीरे धीरे करके यह युद्ध एक तरह से और व्यापकता प्राप्त करते गया, यानी शीत युद्ध का जो काल था, शीतकाल था, वो धीरे धीरे इंटेंस होते गया और ज्यादा जटिल होते गया, अविश्वास की डिग्री और ज्यादा बढ़ती गई। एनीवे, जब भारत का संविधान लिखकर तैयार कर लिया गया 26 नवंबर 1949 को, जाहिर सी बात है आगे लागू किया जाना था, आपको मालूम है 26 जनवरी 1950 को लागू भी कर दिया गया। जब संविधान बनके तैयार हुआ तो उसके साथ साथ उसकी प्रस्तावना भी थी, और संविधान की जो मूल प्रस्तावना थी जब आप उसको पढ़ेंगे तो आप देखेंगे उस प्रस्तावना के अंदर हमने अपने आर्थिक रुझान को प्रदर्शित नहीं किया था, लेकिन संविधान के अंदर संविधान के विभिन्न उपबंधों के माध्यम से हमने कहीं ना कहीं यह जता दिया था कि जैसी हमारी प्रकृति है उसी के अनुसार हमने अपनी आर्थिक विचारधारा भी चुनी है। हमारी प्रकृति क्या रही? विकासशील देश की, अविकसित देश की, और अकॉर्डिंगली जाहिर सी बात है हमारे लिए कौन सा रुझान होता है आर्थिक रुझान, पूंजीवाद या समाजवाद? जाहिर सी बात है हम यूएसएसआर के खेमे वाले समाजवादी रुझान को फॉलो करते, ना कि पूंजीवादी। समझ रहे मेरी बात? समाजवादी। अब समस्या यह थी कि एक तो नई नई आजादी मिली थी, अगर हम खुलकर लिख देते प्रस्तावना के माध्यम से ही, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist, तो आपको नहीं लगता कि पश्चिमी खेमे वाले देशों को भारत के आर्थिक रुझान को समझने के लिए भारतीय संविधान का अध्ययन करने की भी आवश्यकता नहीं होती? वो तुरंत समझ जाते कि अच्छा आपको अपनी आर्थिक विचारधारा पर इतना फक्र है कि संविधान का पन्ना शुरू होने से पहले ही आपने दो टूक में ही लिख डाला कि हम समाजवादी हैं। तो आपको नहीं लगता कि अगर हम यूएसएसआर की तरफ अपना रुझान शो करते तो यूएसए की रडार पे आ जाते, इनसे हमें डर हो जाता, ये हमें शंका की निगाह से देखने लगते कि हम तो दूसरे विश्व के खेमे से हैं। और अगर मान लीजिए हम यूएसए की तरफ चले भी जाते तो यूएसएसआर की रडार पे आ जाते। रडार मतलब एक समझाने के लिए मैं आपको इस शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, उसकी नजर में आ जाते, फिर वो हमारे प्रति विद्वेष की भावना पाल लेता। और आपको बताऊं बड़ी मुश्किल से हमें आजादी मिली थी, इसलिए हम किसी भी तरीके से अपनी आजादी के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते थे, कोई रिस्क नहीं ले सकते थे। हमने क्या सोचा कि दोनों से बराबर दूरी बनाते हैं और फिर दोनों ही खेमों से हम मलाई मारेंगे, यानी दोनों ही खेमों से हम फायदा उठाएंगे। तटस्थता को हमने चुना, गुट निरपेक्षता को हमने चुना, क्योंकि विश्व तो गुटीय संघर्ष में शामिल था, या तो इस गुट में आ जाओ या फिर इस गुट में आ जाओ। हमने क्या कहा, नहीं साहब, हमें आपसे कोई दुश्मनी नहीं, हमें आपसे भी कोई दुश्मनी नहीं, तुम रहो जिंदाबाद, हमें भी जिंदाबाद रहने दो।
यह भारत का पक्ष था। लेकिन समस्या यह है कि क्या करेंगे, कई दफा हम अपनी अंतर्राष्ट्रीय रणनीति को अपने हितों के आधार पर सुनिश्चित करते हैं। 70 के दशक में यह देखा गया कि पाकिस्तान और चीन ये जाकर अमेरिका की गोद में बैठ गया, सीएटो और सेंटो जैसी सैन्य संधियों का हिस्सा बनके। अब बताइए, पाकिस्तान व चीन से शुरू से ही हमारे विवाद रहे हैं, इनफैक्ट अभी भी आपको देखने को मिल जाता है। तो जब भारत का प्रतिद्वंदी देश, वो देश जिसके साथ भारत के होस्टाइल रिलेशन है, तनावपूर्ण संबंध है, अगर वो पूंजीवादी खेमे में चला गया तो इसका मतलब कि हमारी तटस्थता भी अमेरिका विरोधी बना रही है हमें। अगर हम तटस्थ भी रहें तो भी अमेरिका किसको फेवर करेगा, चीन को या भारत को? चीन को करेगा। माना कि इंडिया भारत का दुश्मन नहीं है, उन दिनों की बात कर रहा हूं, लेकिन तटस्थता की नीति अपनाने की वजह से अमेरिका का दोस्त भी तो नहीं है। और चीन तो अमेरिका का दोस्त हो गया, पाकिस्तान तो अमेरिका का दोस्त हो गया क्योंकि उसके साथ शामिल हो रहा है वो। तो अब बताइए भारत के पास क्या क्या विकल्प बचेगा अपने हितों को साधने के लिए? जाहिर सी बात है भारत भी अपना रुझान कहां करेगा? यूएसएसआर की तरफ। क्यों? पड़ोसियों को संतुलित करने के लिए। तो आपको बताऊं, 1945 से लेकर 1990 तक का विश्व राजनीति का जो कालखंड था, उस दौरान अगर भारत जैसे देशों की अवस्थिति का आकलन किया जाए तो इनकी दो ही नीतियां हुआ करती थी। पहली नीति, हम कैसे अपनी स्वतंत्रता को बचाए रख सके और विश्व राजनीति के इन धुरंधरों के साथ आखिर किस तरीके से शक्ति संतुलन बना सके। अब चूंकि चीन पाकिस्तान अमेरिका की तरफ चला गया तो आपको नहीं लगता कि भारत को भी किसी न किसी महाशक्ति के प्रश्रय की जरूरत थी, लिहाजा हमने यूएसएसआर की तरफ रुख किया और फिर हमारे अंदर से अपना डर भी खत्म हो गया। अब तो लग गया कि चीन इधर गया, पाकिस्तान इधर गया, तो हमें किधर जाना चाहिए? उधर जाना चाहिए। हमने भी वर्ष 1976 में, 1976 में 42nd constitutional amendment act के माध्यम से भारतीय संविधान की उद्देशिका में बदलाव लाते हुए क्या किया, तीन टर्म्स जोड़ दिया प्रस्तावना में, उद्देशिका में, SSI, socialist, देख रहे हो पहले ही जोड़ा सोशलिस्ट, फिर सेकेंड एस फॉर सेकुलर, पंथ निरपेक्ष, और I for integrity.
अखंडता। यानी हमने समाजवाद, पंथ निरपेक्ष व अखंडता शब्द जोड़ लिया। अब लोग खुलकर हमने बोल दिया कि हम समाजवादी है। पहले छुप छुपा के रहते थे। अब पहले हमारी समाजवादी आर्थिक अवधारणा को जानने के लिए कम से कम आपको भारतीय संविधान के भाग 4 को उल्टाना पड़ेगा और भाग 4 के अंदर अनुच्छेद 39 खंड ब व अनुच्छेद 39 खंड स का अध्ययन करना पड़ेगा, तब पता चलेगा कि नहीं यार, हिंदुस्तान की तो आर्थिक नीति सीधे सीधे यह बात यह दर्शा रही है कि इसका रुझान समाजवादी है, समाजवादी आर्थिक व्यवस्था की तरफ। तो इस तरह से हमने शक्ति संतुलन बनाने की कोशिश की। रूस के खेमे में हम गए और यही 1945 से लेकर 1990 तक विश्व राजनीति का यही रुझान था। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि भारत को हम केंद्र में रख के इसको समझेंगे, वो हमने समझा भी। आगे क्या होता है 1991 में आपको बताऊं, बहुत कुछ होता है। और 1991 की जो घटना है वो विश्व राजनीति के लिए या वर्तमान विश्व राजनीति की वहीं से बुनियाद बनती है। कंटेम्पररी वर्ल्ड पॉलिटिक्स वास्तव में जो कहा जाना चाहिए, हाल की विश्व राजनीति, उसकी पृष्ठभूमि 1991 में ही बनती है। 1991 से जो विश्व व्यवस्था थी द्विध्रुवीय से सीधे सीधे एक ध्रुवीय में तब्दील हो गई। बाइपोलर वर्ल्ड पॉलिटिक्स यूनिपोलर की तरफ मूव कर गई। बात हम लोग करेंगे बाइपोलर का मतलब क्या होता है, यूनिपोलर का मतलब क्या होता है। ऐसा इसलिए कि देखिए 1991 में पूर्व सोवियत संघ यानी the Union of Soviet Socialist Republic USSR का डिसइंटीग्रेशन हो गया। समझ रहे मेरी बात? डिसइंटीग्रेशन बोले तो विघटन हो गया। अब यह विघटित हो गया। पहले 15 देश एक साथ मिलकर एक मजबूत इकाई बनाए हुए थे, अब यहां क्या हो गया, वे 15 के 15 विखंडित हो गए। समझते मेरी बात? अब जाहिर सी बात है, जब यूएसएसआर का विघटन हो गया तो बताओ यूएसएसआर किस इकोनॉमिक आइडियोलॉजी का पोषक था? सोशलिज्म। तो आपको नहीं लगता कि सोशलिज्म भी गई? अब विश्व व्यवस्था पे बताइए, जो पहला खेमा था यूएसए, भाई इसकी तो आर्थिक विचारधारा अभी भी कायम है, कैपिटलिज्म। चलिए, जो अमीर देश थे वो कैपिटलिज्म चाह ही रहे थे, फॉलो कर ही रहे थे। अब गरीबों को भी क्या करना पड़ा, कैपिटलिज्म अपनाने पर मजबूर होना पड़ा। क्यों? क्योंकि जैसे ही 1991 में यूएसएसआर का विघटन हुआ, विघटन के साथ ही इनका वार्सा पैक्ट भी खत्म।
जब इस पैक्ट वाले देश ही नहीं रहे तो काहे का वार्सा, ये सैन्य गुट भी इनका गया, लेकिन इसका तो नाटो अभी भी बना हुआ था, नाटो। अब देखिए कैसे द्विध्रुवीय विश्व, जिसमें एक ध्रुव अमेरिका हुआ करता था, दूसरा ध्रुव यूएसएसआर हुआ करता था रूस की अगुवाई में। अब यह ध्रुव बचा ही नहीं, अब पूरे विश्व में एक ही ध्रुव दिखने लगा, एक ही धुरी दिखने लगी, वो कौन थी? अमेरिकी धुरी। तो देखिए 1991 से पहले अगर देखा जाए तो यूएसए और यूएसएसआर के रूप में आपको नहीं लगता कि बाइपोलर वर्ल्ड हुआ करता था? अरे भाई, द्विध्रुवीय विश्व का मतलब हुआ कि विश्व व्यवस्था को, विश्व नियमों को संचालित करने वाले, निर्धारित करने वाली अगर दो शक्तियां काम करे, यानी उनको निर्धारित करने में दो दो शक्तियां या दो देश या दो गुट का वर्चस्व चले, तो समझना कि विश्व द्विध्रुवीय है, बाइपोलर है। और अगर वैश्विक नियमों का किस तरीके से सृजन किया जाएगा, कैसे क्रियान्वयन किया जाएगा, वैश्विक संधियां कैसे स्थापित की जाएगी, संधियों की शर्तें क्या होंगी, कौन उसे मानेगा, कैसे मानेगा, किस स्वरूप में मानेगा, अगर यह सब कुछ किसी एक ही देश द्वारा बढ़ चढ़ के निर्धारित किया जा रहा हो तो समझ जाना कि उस समय विश्व एक ध्रुवीय विश्व है। और अगर मान लीजिए ये सारी चीजें दो या दो से अधिक देशों के समूह के द्वारा किया जा रहा हो, जैसे G7, पहले ये G6 हुआ करता था, बीच में G8 हुआ था, 14 के बाद G7 हो गया। तो इस तरह के अगर मान लीजिए 7 देश, 8 देश, 10 देश, मतलब कुछ देशों के समूह के द्वारा अगर वैश्विक नियमों का सृजन, संचालन व क्रियान्वयन होने लगे तो समझ जाना कि विश्व बहुध्रुवीय है। और अगर मान लीजिए विश्व के नियमों का सृजन व क्रियान्वयन सभी देशों की लोकतांत्रिक सहमति के आधार पर किया जाए, लोकतंत्र के आधार पर किया जाए, सबकी राय मशवरा जानने के पश्चात किया जाए, तो वैसे विश्व को आप क्या बोलेंगे? अध्रुवीय विश्व, नॉन पोलर वर्ल्ड, है ना। तो देखिए 1991 से पहले यानी 1990 तक और 45 के बाद पूरा विश्व द्विध्रुवीय हुआ करता था, बाइपोलर हुआ करता था। एक खेमा अमेरिका की अगुवाई में पश्चिमी व उत्तर अमेरिकी देशों का था और दूसरा खेमा पूर्व सोवियत संघ जिसके अंदर रूस था उसकी अगुवाई में अपेक्षाकृत गरीब देशों का था, है ना, विकासशील या अविकसित देशों का था। 1991 में यह खेमा नष्ट हो गया, यूएसएसआर विघटित हो गया, यूएसएसआर के साथ समाजवादी अवधारणा भी कहीं गुम हो गई जाकर, और वार्सा पैक्ट भी समाप्त हो गया। यानी एक तरह से तय हो गया कि प्रथम विश्व ने अपना सैन्य वर्चस्व भी दिखा दिया, वैचारिक वर्चस्व भी प्रमाणित कर दिया, और पूरी विश्व व्यवस्था के सामने अब एक ही विकल्प ला खड़ा किया, और वो कौन सा विकल्प था? TINA। कौन सा विकल्प था जी?
टीना का विकल्प था। टीना मतलब there is no alternative, there is no alternative. No alternative of what? Capitalism, पूंजीवाद। यानी विश्व समुदाय के पास कौन सा विकल्प आया? केवल एक विकल्प जी, पूंजीवाद। मतलब पूंजीवाद के अलावे, पूंजीवाद के सिवाय आपके पास कोई विकल्प नहीं है। आप चाहकर या न चाहते हुए आपको पूंजीवादी आर्थिक अवधारणा अपनानी ही होगी, समझे? एनीवे, और जैसे ही ये पूंजीवादी व्यवस्था आई, अब अमेरिका के द्वारा इस पूंजीवादी व्यवस्था को LPG यानी L for liberalisation, liberalisation यानी उदारीकरण, P for privatisation, SZ कुछ भी लिख सकते हैं प्राइवेटाइजेशन के लिए, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन को क्या बोलते हैं? निजीकरण। ग्लोबलाइजेशन को क्या बोलते हैं? वैश्वीकरण हिंदी में। तो इस तरह से उदारीकरण, निजीकरण व वैश्वीकरण के माध्यम से कैपिटलिज्म को वैश्विक संस्थाओं द्वारा पूरे विश्व पर थोप दिया गया। ये वैश्विक संस्थाओं की मदद से, कौन सी थी वैश्विक संस्थाएं? वर्ल्ड बैंक, IMF, WTO है ना, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एटसेट्रा। मतलब इन वैश्विक संस्थाओं के माध्यम से पूंजीवाद पूरी विश्व व्यवस्था पर थोप दिया गया। यानी देर सबेर आपके पास कोई विकल्प नहीं है, केवल पूंजीवाद का विकल्प है, इसे आपको अपनाना ही होगा। और यही कारण रहा कि 1991 में भारत ने भी अपनी आर्थिक नीति में बदलाव किया। समझ रहे मेरी बात? और बदलाव के माध्यम से भारत की यह कोशिश रही कि अपनी अर्थव्यवस्था को कुछ ऐसा स्वरूप दिया जाए जिससे वो पूंजीवादी मानकों पर खरा उतर सके। और चूंकि हम शुरुआत से कैसे हैं, किस तरह की अर्थव्यवस्था का रुझान रहा हमारा, समाजवादी। लेकिन अब विकल्प विहीनता की स्थिति में क्या करेंगे? हमने ये डिसाइड किया 1991 की नई राष्ट्रीय आर्थिक नीति के तहत कि चलो सोशलिज्म का अंश तो है ही है, अब इसके साथ कुछ कैपिटलिज्म भी अपना ले, और इस तरह से सोशलिज्म और कैपिटलिज्म दोनों को मिक्स करते हुए कैसी अर्थव्यवस्था की अवधारणा डेवलप हुई हमारे यहां, मिक्स्ड इकोनॉमी, मिश्रित अर्थव्यवस्था। क्योंकि सोशलिज्म बुनियाद में रही, मजबूरी में ही सही कैपिटलिज्म अपनाना पड़ा, तो अब दोनों का मिला जुला स्वरूप क्या रहा, मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिक्स्ड इकोनॉमी। लेकिन अब जैसे जैसे ग्लोबलाइजेशन मैच्योरिटी की तरफ बढ़ता गया या बढ़ रहा है, वैसे वैसे हमारे यहां मिक्स्ड इकोनॉमी में सोशलिज्म का दायरा घटता जा रहा है, कैपिटलिज्म का दायरा बढ़ता जा रहा है। तो कहने का मतलब कि हमारी अर्थव्यवस्था का पेंडुलम 1991 से पहले जो समाजवाद की तरफ था, अब धीरे धीरे बढ़कर यह कहां जाता जा रहा है, कैपिटलिज्म की तरफ। ये पेंडुलम यहां से बढ़ के अब इधर आने लगा, और एक वक्त आएगा जब ये लंबी छलांग लगा के सीधे पूरी तरह से कैपिटलिज्म हो जाएगा, सोशलिज्म का लगभग अवशेष रह जाएगा या नामो निशान मिटने लगेगा। ओके, तो 1991 में जैसा कि हमने देखा कि एलपीजी के माध्यम से कैपिटलिज्म को यानी पूंजीवाद को वैश्विक संस्थाओं द्वारा, यानी वर्ल्ड बैंक वगैरह, आईएमएफ वगैरह, वैश्विक संस्थाओं द्वारा क्या किया गया, पूरे विश्व पर थोप दिया गया। और अभी अभी हम लोग समझे, भारत भी उससे अछूता न रहा, पूरे विश्व पर थोप दिया गया। ठीक है जी। अब हम लोग अगले चैप्टर में समझेंगे कि वास्तव में ये वैश्वीकरण क्या है, वैश्वीकरण से विश्व व्यवस्था में आखिर कौन कौन से नए अवसर उत्पन्न हुए और क्या उन अवसरों के साथ उपहार में कुछ चुनौतियां भी आई। अगर वो चुनौतियां आई तो वर्तमान में विश्व समुदाय उन चुनौतियों का आखिर किस तरीके से सामना कर रहा है, उन चुनौतियों को कम करने के लिए आखिर क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं। ओके, तो हम लोग अगली क्लास में आप टॉपिक मेंशन कर लीजिए, वैश्वीकरण के बारे में अध्ययन करेंगे। ये वैश्वीकरण होता क्या है, क्योंकि वैश्वीकरण की संकल्पना 1991 में आई और 1991 के बाद की जो Global Politics आप पढ़ेंगे वो जाहिर सी बात है वैश्वीकरण की संकल्पना के इर्द गिर्द ही घूमेगी, या फिर आप यूं कह लीजिए कि वैश्वीकरण के दायरे में रहते हुए ही विश्व राजनीति आगे बढ़ेगी। क्लियर है?